नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सभी के सामने ये मोती वाले फ्लावर डिजाइन लेकर के आई हूँ स्वेटर के लिए। आप इसे कहीं पे भी अप्लाई कर सकती हैं। इवन आप एक लाइन इसे या फिर वन पीस भी इस चीज़ को बना करके आप इस्तेमाल कर सकती हैं। तो आज मैं आपको इसी के बारे में इस वीडियो में बताऊंगी। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगी तो आप तक पहुंच जाएगा नोटिफिकेशन। सो फ्रेंड्स, देखिए इस तरीके से हमें जो है बॉर्डर बना लेनी है। आपको जहाँ पे भी, अगर आप शुरू से स्टार्ट करती हैं तो बॉर्डर बना लें और थोड़ा सा प्लेन जो है यहाँ से यहाँ तक जो होता है चार लाइन प्लेन बिन लेंगी, जैसे कि यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो उसी तरीके से मैं आपको इस पे दूसरा फ्लावर जो है बना करके अप्लाई करके मैं दिखाने वाली हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे गैपिंग है तो थोड़ा सा और जो है हमें गैपिंग की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमें क्या करना है, दो तीन सिलाई जो है इस तरीके से सीधा फर्स्ट रो राइट साइड से पूरी सिलाई जो है हमें इस तरीके से सीधी सीधी बीन करके कंप्लीट कर लेनी है। ये फर्स्ट रो राइट साइड से सीधा सीधा बीन लेना है और रॉन्ग साइड से जो है इस सभी को जो है उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट कर लेना है। देखिए इस तरीके से अपनी ओर सिलाई रखेंगे, उनको भी अपनी ओर रखेंगे और इस तरीके से उल्टा उल्टा सभी को बीन करके कंप्लीट कर लेना है। जैसा कि आप देख पा रही हैं, मैं यहाँ पे दो कलर के ऊन का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तरीके से दो लाइन जो है हमें उल्टा सीधा बीन करके कंप्लीट कर लेना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गैप कर दिया है बीन करके। अब हम आ जाते हैं मेन पैटर्न में। इसके और इस डिजाइन के बीच में मैंने पांच घर जो है, सॉरी सात घर गैपिंग रखा था। तो इसी तरीके से अब मैं इस दो फ्लावर के बीच में इस पैटर्न को अप्लाई करूंगी। तो यहाँ तक जो है हमें सीधा सीधा बीन लेना है। जैसा कि आप देख पा रही हैं, दो कलर के ऊन का इसमें मैंने इस्तेमाल किया है और कुछ मोती का इस्तेमाल किया है। तो आपको आराम से ये मोती जो है सुई धागा जहाँ से ये लेती हैं वहाँ से मिल जाएगा, अवेलेबल हो जाएगा। बहुत ही प्यारे प्यारे मोती मिल जाएंगे। तो उसी हिसाब से आप जो है यहाँ पे बना लें। तो ये देखिए, ये मैंने ये बीच वाले जो सेंटर में जो लाइन है इसके मैं हमें तीन घर पहले ही इसे बीनना बंद करना पड़ेगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये एक दो तीन तीन घर है, उससे पहले यहाँ सेंटर में हम नीचे जाएंगे फोर रो, फोर रो एक दो तीन चार, चार लाइन हमें नीचे आएंगे। ऐसे अंदाज से ही आपको सिलाई को ऐसे इन करना है जहाँ पे भी आप डिज़ाइन को बनाएंगी। और दूसरे कलर का ऊन का जो भी आप कलर का इस्तेमाल करना चाहती हैं उस तरीके से हम ऐसे फंदे निकाल लेंगे। ये बहुत ही आसानी से मैं आपको बता रही हूँ इस डिज़ाइन को बनाने को। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से फंदे निकाल लेंगे। उसके बाद फिर इस वाले रो जो है, तीसरे वाले रो में, उसमें हम इस तरीके से सिलाई को इन करेंगे और वहाँ से भी आराम से इसे फंदे निकाल लेंगे। उसके बाद फिर जस्ट उसके बगल में ऐसे निकालने हैं, थोड़ा सा इसी के बराबर कर लेना है खींच के। उसके बाद फिर यहाँ पे कर लेते हैं हम, तो एक दो तीन चार, चार हो गया। फिर यहाँ पे पाँच, पाँच फंदे, लास्ट में ये वाले घर को हम बीन करके एक कर देंगे। तो ये छः फंदे, इसमें देखिए हमने घटाए भी नहीं है और बढ़ाए भी नहीं है, उसी को हमने बनाया है फंदे को। उसके बाद फिर हम उसी टाइम पे इसको हम इसके ऊपर से ला के इसे छोड़ देंगे। देखिए एक दो तीन, जो हमने पहले फंदे लिए हैं उसी को हम एक एक करके ऐसे घटा रहे हैं। देखिए देखिए फ्रेंड्स, लास्ट में एक फंदे यहाँ पे बच जाते हैं, इसको हम रखे रहेंगे। और ये बहुत ही खूबसूरत सा पत्ती के शेप में ये डिज़ाइन बना है, इसको हम सिलाई में रहने दें। और फिर यहाँ पे हम पिंक कलर के ऊन से जो भी है इसके बीच में हम पांच घर बीनेंगे। एक दो तीन चार और एक ये पाँच, पांच घर हमने बीन लिया। अब वापस से हम इस पे ही इस सिलाई को इन करेंगे ऐसे। देखिए ये हो गया, इसमें ही हम इस सिलाई को इन करेंगे और फिर जिस कलर का आप पत्ती बना रही हैं उसी कलर के ऊन को हम ऐसे निकालेंगे। उसके बाद जस्ट उसके ऊपर वाले हिस्से में इन करेंगे और इधर से भी पांच जो है फंदे निकालेंगे। दो हो गया, तीन हो गया, चार और एक ये पाँच, पांच पत्ती को हमने निकाल लिया है। अब इसको हम ऊपर से ला करके इसमें ऐसे छोड़ देंगे। एक दो तीन चार। देखिए हमने इसे ऐसे बना लिया है। उसके बाद फिर हम इसे सात घर का बीच में गैपिंग देंगे और दो फ्लावर के बीच में इसको हम लेके आएँगे। तो सीधा सीधा बीनेंगे, इसके बीच में हमें तक यहाँ तक दो तीन, ये बीच वाला हिस्सा ये है तो इसके तीन घर पहले तो एक घर और बीनेंगे। तो जैसा कि मैंने पहले यहाँ पे बता दिया है उसी तरीके से ये बीच वाले जो सेंटर में जहाँ पे भी आप फ्लावर को बनाएंगी उसे तीन घर पहले ही जो है इस पैटर्न को बनाइएगा। तो इस तरीके से हम इस वाले लाइन में नीचे इस सिलाई को इन करेंगे और ये रेड कलर के ऊन से फंदे निकालेंगे। देखिए ऐसे। तो इस तरीके से आप पांच फंदे से ज़्यादा भी निकाल सकती हैं। तो देखिए यहाँ पे एक और हम यहाँ पे सिलाई को इन करेंगे और फंदे निकालेंगे, फिर उसके बाद जस्ट फंदे निकालेंगे, फिर देखिए पांच फंदे लास्ट में जो है हम इसे बीन लेंगे। उसके बाद फिर इसे हम एक एक करके इसके ऊपर से ला के इसमें छोड़ देंगे। देखिए इस तरीके से। ऐसे ये पत्ती के शेप में बन करके तैयार हो गया है। अब जो है हमें इसे वापस से पांच घर बीच में गैपिंग देना है। तीन चार, देखिए पाँच, मैंने सीधा ही बीना है। देखिए यहाँ पे कोई भी डिजाइन नहीं किया है। उसके बाद वापस से हमें यहाँ पे सिलाई को इन करना है और इस तरीके से फंदे निकालने हैं। दो, तीन, चार और देखिए पाँच।
उसके बाद फिर इसके ऊपर से इसे एक एक करके एक, इसके ऊपर से ऐसे ही हमें पार करके छोड़ देना, इसे हमें बीनेंगे नहीं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें इसे बना लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे दो पत्ती आपको बना करके दिखाए हैं, उसी तरीके से मैं यहाँ पे भी एक और बना लेती हूँ। सेम प्रोसेस से यहाँ पे फिर आगे बढ़ जाएंगे, एक दो, यहाँ पे हमें बनाना है तो तीन घर पहले, चार पाँच, पाँच घर का गैपिंग देंगे, फिर वापस से हम इसे तीन घर के नीचे लेके जाएंगे। आप इसे किसी भी डिज़ाइन में कहीं पे भी अप्लाई कर सकती हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया है। देखिए बहुत ही आसान तरीके से इसे बनाना है। उसके बाद इसे ऐसे एक एक करके इसके ऊपर से ला के इसे छोड़ देना है। देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद फिर पांच घर यहाँ, एक दो तीन चार पाँच, पांच घर हमने बना लिया। वापस से हमें इस, इस सिलाई को इसमें ही इन करना है जहाँ से हमने इस डिज़ाइन को बनाया है। ये हो गया। इसके जस्ट बगल में ये इस तरीके से जो है कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, तीनों को मैंने पत्तियों को बना लिया है। अब हमें रॉन्ग साइड से जो है इस सभी को उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट करेंगे पिंक कलर के ऊन से जो आपने बेस बनाया है उसको भी। और ये जो रेड वाली पत-, पत्ती है इसे भी हम ऐसे ही पिंक कलर के ऊन से बीनेंगे। और साथ ही हमें ये रेड वाले ऊन को भी लेके जाना है, तो इसको हम ऐसे फंदे बना लेंगे और ऐसे बीन करके इसके साथ में ही इधर लाएंगे। देखिए ये रेड वाले ऊन को हम ऐसे रखेंगे और पिंक वाले ऊन से बीनेंगे, क्योंकि नेक्स्ट डिज़ाइन जो है फिर बनाने में आसानी हो, बीच में ऊन का उलझन ना हो। ऐसे पूरी रो जो है हमें कंप्लीट कर लेनी है। अब जो है इसमें हम मोती का डेकोरेट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम बीच में बड़ा मोती डाल रहे हैं। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक बड़ा मोती बीच में इन करके और यहीं पे इसे हम सिल देंगे। उसके बाद फिर हम यहाँ पे मोती को इन करके और मैंने यहाँ पे सात मोती जो है इसके अलग कलर के ऊन का यहाँ सॉरी मोती कलर के लिए हैं। देखिए चार, इस तरीके से पाँच, छः और एक ये सात, सात मोती को एक साथ ही मैंने इसमें इन कर लिया है। वापस से हम यहीं पे ये सुई को इन करेंगे ऐसे। देखिए देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से, और इसको हम जो है इसके ऊपर से ला करके रख देंगे और एक जो है यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। बहुत ही आसान है इस डिजाइन को बनाना। देखिए ऐसे हमें मोती को लगानी है और यहाँ बाकी में भी हम इसी तरीके से लगा लेंगे।
सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने कंप्लीट कर लिया है मोती को इन करके और ये बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन करके तैयार है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आएंगे। अगर पसंद आते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। Thanks for watching my video.